हिंदी 18 न्यूज अपने शिल्प को आगे बढ़ाते रहे हैं। प्रकार की तक्नीकों का उप्योग करके बनाया जाता है। जिसमें हाथ गाट, हाथ टफ्टिंग और हाथ बुनाई शामिल है। डिजाइन अक्सर पारंपरिक रूपांकनों से प्रेरित होते हैं। जैसे पैसले, फ्लोरल और ज्यामिती ये पैटन। मिर्जापूर कालीन संयुक्त राज अमेरिका, योरोप और मद्यपूर्व सहित दुनिया भर के देशों में निर्यात किये जाते हैं। मिर्जापूर में पीतल उद्योग का भी इस थानिय अर्थ विवस्ता में महतुपूर्ण योगदान है। ये शहर कई पीतल कारेशालाओं का घर है, जहां कारीगर बरतन, घर की सजावट की वस्तूओं और धार्मिक कलाकृतियों सहीत पीतल के उतपादों की एक विस्त्रित संखला तयार करते हैं। पीदल के उत्पादों को पारंपरिक तक्नीकों का उप्योग करके बनाया जाता है, जैसे की सैंड कास्टिंग और लॉस्ट वैक्स कास्टिंग, तैयार उत्पादों को अकसर जटल डिजाइन और पैटन से सजाया जाता है, जिससे को प्रशासनिक व्यक्तियों और उत्साही लोगों के बीश लोगप्रिय हो जाते हैं उनकी लोगप्रियता के बावजूद मिर्जापुर में कालीन और पीधल दोनों उद्योगों को कई चुनौतियों का सामना करना पड़ता है सस्ते बड़े पैमाने पर उत्पादित विकल्पों के बढ़ने से हस्ते निर्मित उत्पादों की मांग में गिरावट आई है हाला कि इन पारंपरिक उद्योगों को सन्रक्षित और बढ़ावा देने के लिए लगातार प्रयास किये जा रही है सरकार ने कारीगरों का समर्थन करने के लिए उन्हें रिण और प्रशिक्षन कारिक्रमों तक पहुँच प्रदान करने सहित कई पहल शुरू की है जिसमें से सरकार की एक जिला एक उत्पाद यानि ODP योजना शामिल है इसके अंतरगत भारत में और अंतराश्ट्री इस्तर पर इन पारंपरिक उत्पादों को बढ़ावा देने और मार्केटिंग करने के लिए कई गैर लावकारी संगठन काम कर रहे है मिर्जापुर का कालीन और पीथल उद्योग शहर की सम्रिद्द सांस्कृतिक बिरासत और कुशल कारिगर परंपराओं का एक वसीयत नामा है इन उद्योगों को संरक्षित और बढ़ावा देने के प्रयास ना केबल कारीगरों की आजीविका को बनाई रखने में मदद करेंगे बलकि भारत की सम्रिद्द सांस्कृतिक बिरासत के संरक्षन में भी योगदान देंगे